देखिए, कल मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और वो भारी मन से किया था, क्योंकि आपके पास अगर आपको चुनाव जीतना है तो समय बहुत महत्वपूर्ण होता है और आपको आगे आगे से समय रहते कैंडिडेट अनाउंस करना पड़ेगा, समय रहते अपनी स्ट्रैटेजीज बनानी पड़ेगी, समय रहते प्रचार करने पड़ेंगे। तो मेरे ख्याल से काफ़ी लेट हो रहा है और लेट हो रहा है। इसके अलावा जो bharuch की आज की परिस्थिति है, वो bharuch की परिस्थिति में आप देखेंगे तो चैतर भाई वसावा से काफ़ी इमोशनल कनेक्ट है और पूरी वहाँ की जनता चाह रही है, bharuch की जनता चाह रही है, पूरा ट्राइबल बेल्ट चाह रहा है कि चैतर भाई को कैंडिडेट बनाया जाए। हमने ये बात congress पार्टी के समक्ष रखी है। मुझे पूरा भरोसा है और मैं उम्मीद करता हूँ कि उनको वो स्वीकार करेंगे और चैतर भाई को लेकर india alliance के अंतर्गत bharuch की सीट को लड़ेंगे। वैसे ही भावनगर में भी जो हमारे कैंडिडेट हमने घोषित किया है वो जीते हुए mla हैं। उस पूरे जिले में congress पार्टी ने कोई सीट नहीं जीती है, वहाँ पे उस सीट के हिसाब से वो पूरी तरीके से फिट बैठते हैं।
बाकी की जो 24 सीटें हैं वो भी अलायंस के तहत लड़ेंगे, उसमें क्या होगा?
सर, आपने बात की थी,
सारी सीटें अलायंस में जाएंगे। वैसे आप देखेंगे वोट शेयर के हिसाब से तो 1/3 आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए और 2/3 congress पार्टी के पास जाना चाहिए। मतलब हम 8 सीट के आसपास हमें लगता है कि हमें आम आदमी पार्टी को मिलनी चाहिए और बाकी की सारी सीटें लगभग 18 congress को जानी चाहिए।
सर आपने बात की थी कल की अलायंस में अभी तक एक ही मीटिंग हुई है, तो क्या होगा अलायंस में अगर एक ही मीटिंग रहेगी तो?
देखिए उस पर अभी ज़्यादा बात करने के बजाय देखना ये चाहिए कि आगे इसको कैसे फ्रूटफुल बनाया जाए और इसको मजबूती से कैसे आगे लेके जाया जाए।
હવે પૂછ્યું. जी।
मेरा मानना ये है कि जनता भारतीय जनता पार्टी के शासन से दुखी है। जनता ने पिछली बार के विधानसभा चुनाव में भी आपने देखा होगा आम आदमी पार्टी को जिस तरीके से 5 सीटें दी, 13% वोट दिए। वोट शेयर 13% इतना आसान नहीं होता। वो जनता के मूड को दिखाती है कि जनता बदलाव चाह रही है। अब ये आम आदमी पार्टी पूरी ताकत से इसको आने वाले चुनावों में और मजबूती से लड़ेगी और आप जितने मजबूत होते जाओगे जनता अपना आशीर्वाद उतना देते जाएगी। अभी लोकसभा का जो चुनाव है, हम india alliance में है। चूंकि india alliance में है तो हम india alliance के साथ जाकर ये चुनाव लड़ेंगे लोकसभा का और नतीजे अच्छे आएंगे।